राशि मेष ओवरव्यू।
आज आपको अपने आसपास के कुछ लोगों से सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि वो आपके प्रति ईर्ष्या रखते हैं। आपके विचार चाहे उनके लिए ठीक ना भी हों, तो भी उनके मन में अपने प्रति गलत भावना को ना उकसाएं। आप बस अपने काम और जिम्मेदारियों पर ध्यान दें। ऐसा करने से सब कुछ ठीक रहेगा।
राशि मेष रोमांस।
आपका प्रेम संबंध आपकी शक्ति की परीक्षा लेगा। यदि आप लंबे समय से संबंध में हैं, तो धैर्यपूर्वक इस कठिन समय का सामना करने की आवश्यकता है। वर्तमान की छोटी-छोटी बातों को छोड़कर भविष्य के बारे में सोचें। शीघ्र ही संबंध में सामान्यता आ जाएगी।
राशि मेष करियर।
पदोन्नति के साथ उत्तरदायित्व भी आपके साथ हैं। इस जिम्मेदारी से आपका आत्मविश्वास व जिज्ञासा बढ़ेगी। आपको सबसे ज्यादा प्रबंधकीय उत्तरदायित्वों और सकारात्मक विचारों की जरूरत होगी। इसी के साथ अपनी सीमाओं को बढ़ाते हुए कल का मार्ग प्रशस्त करें।
राशि मेष फाइनेंस।
किसी पर आपका कोई धन बकाया है तो आज उसकी वसूली की संभावना है। दूसरे क्षेत्रों से भी पैसा आने के साफ संकेत हैं। आपने कोई कर्ज लिया है तो आज आप वो भी चुकता कर देंगे।
राशि मेष हेल्थ।
आज आपको किसी बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। आप अपने खान-पान पर ध्यान दें। आप अपने खान-पान और जीवन शैली में बदलाव लाएं, तभी आपको भविष्य में आराम मिलेगा।
राशि वृष ओवरव्यू।
ध्यान रहे कि किसी महत्वपूर्ण काम के लिए आप किसी और पर आश्रित न रहें। ये काम आप खुद ही करें, अन्यथा परिणाम कुछ निराशाजनक हो सकते हैं। आज आप किसी सरकारी उच्चाधिकारी से मिल सकते हैं जो कि आपके सरकार से संबंधित काम को कराने में मदद करेगा।
राशि वृष रोमांस।
आज आप किसी अनपेक्षित जगह पर अपने पुराने दोस्त के रूप में अपना प्यार पा सकते हैं। उसके लिए आपके जज्बात काफी दिनों से सुलगते रहे हैं, पर आज उसे रिश्ते का रूप देने और बढ़ाने की कोशिश सफल होगी। आप इस रिश्ते को गंभीरता से लें, क्योंकि इसमें आपका विश्वास पहले से बन चुका है। आपको क्या पता ये रिश्ता पूरी जिंदगी के लिए पार्टनर के रूप में बदल सकता है।
राशि वृष करियर।
आज विद्यार्थियों के लिए अच्छा दिन रहेगा। उनकी मेहनत सफल होगी। इस समय का सदुपयोग योजना बनाने और वर्तमान और भविष्य का विचार करने में करें। आपको अपने लक्ष्यों को लेकर जागरूक रहना होगा। कड़ी मेहनत के मीठे फल आप चख सकते हैं।
राशि वृष फाइनेंस।
इस समय आपको सही वित्त प्रबंधन की आवश्यकता है। फिलहाल आपकी वित्तीय स्थिति चिंताजनक नहीं है, फिर भी सही योजना बनाने से भविष्य में सही स्थिति निर्मित की जा सकती है। सही बजट बनाने व योजना बनाने से आपके बैंक खाते सही दिशा व दशा में रहेंगे।
आपको यह महसूस होगा कि कुछ अतिरिक्त प्रयास आपको सफलता दिला सकते हैं।
राशि वृष हेल्थ।
अगर आपको हाई और लो ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। अपनी स्थिति की बेहतरी के लिए जीवन शैली में बदलाव लाएँ। किसी भी सकारात्मक सुधार को एक चिन्ह मान लीजिए जो आपको सही रास्ता दिखा रहा है। आज हल्की फुल्की कसरत कीजिए।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
भविष्य की योजनाएँ बनाने के लिए ये समय बहुत ही अच्छा है। आप में से जो लोग परेशानी का सामना कर रहे हैं, उन्हें अपनी रणनीति में परिवर्तन करना चाहिए ताकि आप अपने लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर सकें। ये सब करने के लिए आज से ज़्यादा बेहतर दिन हो ही नहीं सकता। आपका यही कदम आपके भविष्य के लिए शुभ फलदायक रहेगा।
राशि मिथुन रोमांस।
अपने पार्टनर के चुनाव में सावधानी बरतें। आकर्षण के प्रवाह में अपनी ज़िंदगी भर की खुशी से समझौता ना करें। अगर आपको अपनी पसंद मिल गई है तो उसे अच्छी तरह जानने की कोशिश करें। एक दूसरे के साथ खुशी के पलों को बांटने से दोनों को अपार खुशी मिलेगी।
राशि मिथुन करियर।
आपकी मानसिक ऊर्जा ऊंचाई के शिखर पर है, लेकिन आपकी वाक कला कभी इतनी अच्छी नहीं थी। आपको अपनी मजबूतियों को पहचानना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि आप इनको प्रयोग कर पैसा कमा सकें। खुद को कभी भी कमतर ना आंकें। आपके पास भी दूसरों को देने के लिए बहुत कुछ है। क्या पता आप किस क्षेत्र में सफल हो जाएँ, इसलिए आज आप अपनी पूरी ताकत से छलांग लगाएँ।
राशि मिथुन फाइनेंस।
इन दिनों यदि आप सावधान नहीं रहेंगे तो हो सकता है कि आपको कठिन परिस्थितियों से गुजरना पड़े। व्यवसाय कभी-कभी कठिन दौर से गुजरता है। किन्हीं कारणों से बाज़ार में बिकवाली कम हो जाती है, परंतु आपके उचित संपादन एवं सूझबूझ से यह पुनः ठीक से चल पड़ता है। यदि किसी योजना को आप अपना लक्ष्य मानकर कार्य करते हैं तथा रास्ते में आने वाले अवरोधों को दूर कर लेते हैं, तब वह दिन दूर नहीं जब सफलता आपके कदम चूमेगी और आप अपनी जीत पर खुश नज़र आएँगे। अपने लक्ष्य की ओर इसी प्रकार ठोस कार्य जारी रखें। आप सभी धन बाधाओं को पार करते हुए सफलता हासिल करेंगे।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज आप ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जब आपके साथ कोई दुर्घटना घट सकती है। आपके लिए बेहतर होगा कि आप सतर्क रहें और खतरे से न खेलें। सभी तारे इशारा कर रहे हैं कि आज आपके साथ कोई सड़क दुर्घटना हो सकती है, इसलिए आज आप घर पर ही रहें और खुद को आराम दें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आप बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की सहायता करेंगे, इससे आपको खुशी मिलेगी। आज आपके लिए रिश्ते बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे, फिर चाहे वो रिश्ता आपसे हो या उनसे जिन्हें आप जानते भी नहीं। आपको अपनों के साथ समय बिताने से प्यार का एहसास होगा।
राशि कर्क रोमांस।
आज आपको आश्चर्यजनक रूप से इंटरनेट के माध्यम से आपकी खोज का कोई पार्टनर मिल सकता है। इसके साथ बंधन या विवाह योग की पूरी संभावना है।
ये रिश्ता आजीवन साथी के रूप में सफल होगा।
राशि कर्क करियर।
ऑफिस जाने वालों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको जिस पदोन्नति का इंतजार था वो या तो आपको मिल सकती है या आपके आसपास ही हो सकती है। परेशान ना हो। विद्यार्थियों ने जो मेहनत की है उसका शुभ परिणाम अंत में उन्हें जरूर मिलेगा। जहां तक करियर का सवाल है, कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए शुभ ही रहेगा।
राशि कर्क फाइनेंस।
यदि आप ये जानने की कोशिश करेंगे कि आज व्यवसाय के लिए आपका भाग्य कैसा है तो आप देखेंगे कि इसमें थोड़ा बहुत सुधार अवश्य हुआ है। यदि आप किसी कंपनी के मुलाजिम हैं तो आप देखेंगे कि आपका कठिन परिश्रम आपको अधिक उत्पादन के लिए विशेष लाभ पहुंचाएगा। कुल मिलाकर आप देखेंगे कि आर्थिक क्षेत्र का लाभ आपके द्वारा किए गए कार्य के बराबर एवं संबंधित होगा।
राशि कर्क हेल्थ।
आपको पाचन क्रिया या फिर पेट से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, इसलिए आज ही खाने की आदत को सुधारें। ऐसा करने से आपको सेहत मंत्र को पाने में सफलता मिलेगी। ये उचित समय है जब आप अपना ध्यान अच्छे स्वास्थ्य और व्यायाम में लगा सकते हैं। आप इस समय का लाभ उठाएं। इस समय अपने अच्छे स्वास्थ्य का मजा लें और रोज व्यायाम करें।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप घर पर थोड़ा सावधान रहें क्योंकि झगड़ा होने की प्रबल संभावना है। बेकार के झगड़ों से बचें। ग्रह कुछ ऐसा योग बना रहे हैं कि घर पर अशांति रहे, इसलिए आपको अपनी भावनाओं को काबू में रखते हुए इस बात का ध्यान रखना है कि घर पर झगड़ा ना हो। अपना दिमाग ठंडा रखें, सही सूझबूझ से परिस्थिति को संभालें।
राशि सिंह रोमांस।
आज अपने साथी के साथ समय बिताएंगे, वह पिछले कुछ समय की बोरियत से छुटकारा पा लेंगे। यही अपने साथी के प्रति प्रेम प्रदर्शित करने व बदले में प्रेम पाने का सही समय है।
राशि सिंह करियर।
आपकी दिनचर्या सुचारू रूप से चलती रहेगी। आज आप अपनी कामकाजी जिंदगी में अधिक बदलाव महसूस नहीं करेंगे, लेकिन इसकी वजह से आपको अपना काम बोरियत भरा लगेगा। आप जिस राह पर चल रहे हैं चलते रहें, क्योंकि आप सही रास्ते पर हैं। आगे चलकर इससे आपको लाभ ही होगा। रास्ते में आने वाली छोटी मोटी परेशानियों से ना घबराएं। उनको तो आना ही है, लेकिन उन पर विजय भी प्राप्त की जा सकती है।
राशि सिंह फाइनेंस।
आपको आज किसी ऐसी जगह से धन की प्राप्ति होगी जहां से आप उम्मीद नहीं कर सकते। यह किसी सौगात के रूप में हो सकती है या फिर कोई आपको अपना उत्तराधिकारी ही बना सकता है। जो भी हो, यह आपकी आमदनी के तय स्रोतों से हटकर ही होगी। समझिए कि कोई बड़ा बोनस ही मिल गया, लेकिन इस रकम को ज्यादा से ज्यादा बचाकर रखने की कोशिश कीजिएगा, फिर लंबे समय तक इसकी खुशी बनी रहेगी।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आपका व्यायाम करने का मन होगा। आप फिर से पहले वाले रास्ते पर आ जाएंगे। अब वो समय आ गया है जब आपको वापस उसी आकार में आना होगा। आज वो दिन है जब आपको चुनना होगा कि आप अपना समय कैसे व्यतीत करेंगे। अगर आप जिम में 30 मिनट भी रहेंगे तो आप बेहतर महसूस करेंगे। घर में 30 मिनट व्यतीत करने से अच्छा है आप जिम में काम करें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज किसी दोस्त से लड़ाई तनाव का कारण बन सकती है। आपको इस बात से हैरानी होगी और बड़ी समझदारी से आपको इस स्थिति को काबू में रखना होगा। दूसरे के नजरिए को भी समझने की कोशिश करें। इससे समस्या तो हल होगी ही, साथ ही आपकी दोस्ती का रिश्ता टूटने से भी बच जाएगा।
राशि कन्या रोमांस।
आज आप अपने साथी को मनाना चाहेंगे। दिन समाप्त होने से पहले सभी मतभेदों को भुलाकर सुलह कर लेने में दोनों का लाभ है।
राशि कन्या करियर।
आज आपकी संस्था से बाहर का कोई वरिष्ठ व्यक्ति आपके व्यवसाय के बारे में आपको कोई महत्वपूर्ण सलाह दे सकता है। आपको उससे इस सलाह की उम्मीद भी नहीं थी। आपने ये कभी नहीं सोचा था कि आपको इतनी अच्छी सलाह इतनी आसानी से मिल सकती है। इस फरिश्ते जैसे व्यक्ति का धन्यवाद करना ना भूलें।
राशि कन्या फाइनेंस।
अगर आपको शेयर ट्रेडिंग का शौक है तो आज का दिन आप अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। आज के दिन आप अपनी किस्मत ही नहीं, अपने अनुमान का भी काफी इस्तेमाल कर सकते हैं।
राशि कन्या हेल्थ।
आज आपको अपने व्यस्त जीवन में से समय निकालकर व्यायाम को देना होगा ताकि आप स्वस्थ रहें। ध्यान रहे, ज्यादा देर तक बैठने से काम पर या घर में आप आलसी बन सकते हैं। एक नई जीवन शैली अपनाने से आप अपने अंदर कार्य करने की क्षमता को बढ़ते देखेंगे। इसका आपकी सेहत पर अच्छा असर पड़ेगा।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज सारा दिन आप मौज मस्ती के मूड में रहेंगे। आज अपने परिवार और दोस्तों को कुछ समय अवश्य दें। इससे आप खुद तो खुश रहेंगे ही, आपके परिजनों को भी खुशी मिलेगी। इन दिनों अपने जीवन साथी के साथ आपका रिश्ता मधुर है। जो काम आप अपने साथी से बहुत समय से करवाना चाहते थे वो अब करवा सकते हैं।
राशि तुला रोमांस।
आपके रोमांस की जिंदगी में आज खुशी के कुछ पल आ सकते हैं। आप उससे ऐसे हालात में मिल सकते हैं जैसे आपने सोचा भी ना हो। वह मिलने वाला पार्टनर, दोस्त का दोस्त या आपका पूर्व परिचित हो सकता है। इन पलों में आनंद करें। इस रिश्ते को संयोग के रूप में ही लें तो अच्छा है।
राशि तुला करियर।
अपने अधीनस्थों से काम में अपेक्षित परिणाम प्राप्त करने के लिए आपको शायद अपने काम करने का तरीका बदलना पड़े।
ये आपके ही हित में रहेगा। अगर आप उनकी बात सुनेंगे, उनको उत्साहित करेंगे और उन्हें अच्छे सुझाव देंगे, साथ ही उनके अच्छे काम के लिए उनकी प्रशंसा करेंगे, तो आप न सिर्फ अपने कार्यस्थल का माहौल अच्छा बना पाएंगे, साथ ही अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में भी मदद करेंगे।
राशि तुला फाइनेंस,
पिछले कुछ दिनों में आपको आर्थिक मामलों में अच्छा फायदा हुआ है, सो आज मौज मस्ती के लिए कुछ खर्च करने का मौका है। इसका आनंद लें। इस खुशी में उन्हें मत भूलिएगा जो अच्छे बुरे में आपके साथ खड़े होते हैं। किसी अच्छे काम के लिए आज कुछ दान भी कीजिए।
राशि तुला हेल्थ,
आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। लापरवाही से बैठे ना रहें, इससे आपकी कमर को परेशानी हो सकती है। आपके लिए बेहतर होगा कि आप ठीक तरह से बैठने की आदत डालें। इससे आपकी सेहत और विश्वास ही नहीं बढ़ेगा, बल्कि काम भी अच्छा होगा। ध्यान रहे कि आप पूरी नींद लें, क्योंकि कम नींद लेने से आपकी पाचन क्रिया और मानसिक शक्ति कमजोर पड़ सकती है।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू,
आज आपको शायद अपने परिवार के किसी सदस्य के द्वारा लिया गया निर्णय सही ना लगे। इस निर्णय का असर आप पर भी पड़ सकता है, लेकिन आप इस स्थिति में नहीं हैं कि इसको बदल सकें। इसलिए अच्छा यही होगा कि आप इसकी शिकायत न करके इसे यूं ही स्वीकार कर लें। ध्यान रखें कि कुछ लड़ाइयां बिना लड़े भी जीती जाती हैं।
राशि वृश्चिक रोमांस,
प्यार भरी जिंदगी में आज वादा करने का दिन है। अपने साथी के साथ जीवन का भरपूर आनंद उठाएं। साथी का सच्चा प्यार आपको अपना बीता हुआ समय भुला देगा तथा प्यार के नए आयाम पर ले चलेगा। आप महसूस करेंगे कि आपको सच्चा प्यार, दिल की गहराइयों से चाहने वाला सच्चा साथी मिल गया है। आप इस रिश्ते को और अधिक मजबूत करने की भरपूर कोशिश में लग जाएं, क्योंकि ऐसा अवसर बार-बार नहीं मिलता है। आज के दिन को भरपूर जिएं।
राशि वृश्चिक करियर,
नौकरी में बदलाव से आप अपने आप में शांति महसूस करेंगे। इस शांति के फलस्वरूप काम करने का आपका तरीका भी सकारात्मक होगा। आपकी आंतरिक प्रतिभा आपको सही सफलता दे सकेगी, जो कि कार्यालय में प्रभाव बना सकेगी। कार्यालय में विघ्नकारी लोगों से दूरी बनाए रखें।
राशि वृश्चिक फाइनेंस,
आज आर्थिक मामलों में अदायगी में देरी और नुकसान के संकेत हैं, इसलिए अनाप शनाप खर्चे से बचें। दूसरे मामलों में भी सामान्य से हटकर चलने की ना सोचें। आज संभल कर निकल लें, कल सब ठीक रहेगा।
राशि वृश्चिक हेल्थ,
आज आप खुद को ज्यादा ऊर्जावान महसूस करेंगे और ये सब अच्छी नींद की वजह से है। अपनी इस ऊर्जा का इस्तेमाल ताजी हवा लेने में और व्यायाम करने में लगाएं ताकि ये ऊर्जा बराबर बनी रहे।
राशि धनु ओवरव्यू,
आज आप अपनी जिंदगी में किसी ऐसे व्यक्ति के आने की उम्मीद कर सकते हैं जो अच्छे के लिए आपके जीवन में बहुत कुछ बदल देगा।
आप अचानक ही शायद किसी ऐसे व्यक्ति से मिलें जो आपको आपके व्यावसायिक या निजी जीवन से संबंधित सलाह देगा। अपने बड़ों से सलाह लेने के लिए तैयार रहें, क्योंकि उनके अनुभव व समझ से आपको बहुत लाभ मिलेगा।
राशि धनु रोमांस।
आज आपके ऊपर माता पिता के दबाव के कारण शादी को लेकर घबराहट रहेगी। बाहरी दबाव से बचें और अपने अंदर की सुनें। अंततः माता पिता को अपनी भावनाओं से अवगत और आकर्षित करने में आप सफल होंगे और आपके माता पिता को भी पछताना नहीं पड़ेगा। आज आप खुश रहेंगे।
राशि धनु करियर।
आप मज़बूत इरादों वाले व्यक्ति हैं और परेशानियों से नहीं घबराते, इसलिए आप कठिन से कठिन काम को भी आसानी से पूरा कर सकेंगे। इसके साथ आपको अपने उच्चाधिकारियों के साथ भी मिलकर काम करना चाहिए। उनकी सलाह व मदद से आप अपनी ऊर्जा का पूरा प्रयोग कर सकेंगे।
राशि धनु फाइनेंस।
हाल में किसी लेन देन को लेकर आज आपको कोई पछतावा हो सकता है। अगर आपने किसी को उधार दे रखा है या आपकी आमदनी का ज़रिया ठप हो गया है, जैसे नौकरी गई, तो समझिए कि आप अभी मुश्किल में आने वाले हैं। आज ज़रूरत है वो रास्ता निकालने की कि कैसे दिया गया उधार जल्दी से जल्दी वापस आए और कोई नौकरी भी जल्दी हाथ लगे। जो भी हो, जल्दी ही सब कुछ सामान्य हो जाएगा।
राशि धनु हेल्थ।
आज आप ब्लड प्रेशर जैसी परेशानी से प्रभावित हो सकते हैं। अगर आप खुद को ज़्यादा तनावपूर्ण महसूस कर रहे हैं तो इस समस्या का तुरंत हल निकालें। आप योग, गहरे और लंबे सांस या फिर कोई भी तरीका अपनाकर इसका हल निकालें। अगर फिर भी स्थिति ठीक नहीं होती है तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। आज का दिन आप अपने प्रियजनों के साथ बिताएँगे। आप उनके साथ घर पर बैठकर खूब बातें करेंगे और मज़ा करेंगे। आप छोटी छोटी खुशियाँ अपने परिवार के लोगों के साथ बांटेंगे। आप उनके साथ खरीदारी करने या फिर फ़िल्म देखने भी जा सकते हैं।
राशि मकर रोमांस।
अपने मन की चाहतें अपने साथी को बताने से आपके संबंध में नई जान आएगी। ये न सिर्फ़ आपको उस भारी बोझ से छुटकारा दिलाएँगी जो आप अपने दिल पर लेकर घूम रहे हैं, बल्कि प्यार दिखाने का रास्ता भी खोलेंगी। आपके संबंध को साफ़ बातचीत से बहुत फ़ायदा पहुंचेगा।
राशि मकर करियर।
हाल ही में कार्यालय से संबंधित तनाव आपको परेशान रखेगा। आप और आपके सहकर्मी इस तनाव को दूर करने के लिए मिलकर कोई योजना बनाएँगे। अब तक आपने अपना दिमाग ठंडा रखा है, आगे भी ऐसा ही करें। आपके लंबे समय के उद्देश्य अवश्य पूरे होंगे, इसलिए इन अस्थायी समस्याओं से परेशान ना हों।
राशि मकर फाइनेंस।
इधर उधर से किए गए सभी कर्जों की कुल रकम को जोड़ें, उसमें क्रेडिट कार्ड की बकाया रकम भी जोड़ लें। क्रेडिट कार्ड से खरीदारी करते समय उसके नियम और शर्तों को हर पल ध्यान में रखें। सभी देनदारियों का ध्यान रखकर उनको चुकता करने की ठोस योजना बनाएँ। आपने इसका ध्यान नहीं रखा तो आप ही मुसीबत में पड़ेंगे।
राशि मकर हेल्थ।
पाचन से संबंधित परेशानी हो सकती है। हल्का फुल्का खाने से आपको आराम मिलेगा। आपको शारीरिक क्रियाओं पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है ताकि आपको मोटापे या पेट की परेशानी न हो। आपको आज कुछ भी खाते समय सावधानी बरतने की आवश्यकता है।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
जरूरी नहीं कि विदेश से मिली खबर आपके हित में हो। जिस खबर का आपको इंतजार था, शायद वो खबर आपको सुनने को न मिले। धीरज रखें व परिस्थिति को समझने की कोशिश करें। अपने आप को समय दें ताकि आप अपने उद्देश्य को नया रूप दे सकें और साथ ही अपना आत्मविश्वास भी बढ़ाएं।
राशि कुंभ रोमांस।
पिछले कुछ समय से रोमांस के क्षेत्र में कई रुकावटें आई हैं, किंतु अब सकारात्मक विकास होने की पूरी संभावना है। आज अपना संयम बनाए रखें व अपने जीवन में महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान दें।
राशि कुंभ करियर।
कार्य प्रतिस्पर्धा के कारण आपको अपनी छिपी हुई प्रतिभा को दिखाने का मौका मिल सकता है। इसके लिए आप अपनी पूरी क्षमता से काम करेंगे, क्योंकि आप खुद को औरों से ऊपर साबित करना चाहते हैं। लेकिन इससे अंत में आपको संतुष्टि मिलेगी। इस कंपटीशन की एक और खास बात यह है कि इससे भविष्य में आपके करियर में भी वृद्धि होगी।
राशि कुंभ फाइनेंस।
हो सकता है कि पैसे से जुड़े किसी मामले में आज आप जोश में आकर कोई गलत फैसला कर बैठें। इसलिए आज कामकाज के समय या कोई आर्थिक फैसला लेते समय आप अपनी भावनाओं पर पूरा नियंत्रण रखें। जरूरी नहीं कि हर आदमी हर समय अच्छा ही निर्णय ले, इसलिए हो सकता है आपका कोई फैसला आपका ही नुकसान कर दे, इसलिए जरा संभल कर निर्णय लें।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आपको बीमारी में आराम मिलेगा। बस आप खान पान और अपनी जीवन शैली में सुधार लाएं जिससे आपको फायदा मिले। इससे आपके पेट को आराम मिलेगा और किसी बड़ी बीमारी से बचाव भी होगा।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज के दिन आराम करें और दोस्तों के साथ मौज मस्ती करें। हाल के दिनों में मानसिक तनाव के कारण आप कुछ अच्छा महसूस नहीं कर रहे थे, लेकिन आज सारी परेशानियां भूलकर आप अपने दोस्तों के साथ अच्छा समय गुजारेंगे। आज अपने आप को तरोताजा करने का दिन है।
राशि मीन रोमांस।
आपसी मतभेदों को दूर करने का प्रयास करें। आज आप देखेंगे कि आपके प्रयासों से मतभेद कम हो रहे हैं तथा आपसी प्रेम अपनी चरम सीमा पर है। आपसी रिश्तों में सुधार आएगा।
राशि मीन करियर।
यदि आप किसी भी प्रकार की रक्षा सेवा में जाना चाहते हैं तो आज का दिन इस प्रकार के आवेदन के लिए श्रेष्ठ है। आज के दिन की गई शुरुआत आपको सही सफलता का मार्ग दिखाएगी।
राशि मीन फाइनेंस।
आज का दिन किसी भी प्रकार के ऋण के लिए आवेदन करने के लिए श्रेष्ठ है। यदि आप किसी व्यापार में हैं व इसे बढ़ाने की सोच रहे हैं, तब आज का दिन श्रेष्ठ है। आज के दिन किए गए इस प्रकार के प्रयास सफल होंगे। आज ही बैंक में संपर्क करते हुए जानें कि आपके लिए कौन से श्रेष्ठ विकल्प हो सकते हैं।
राशि मीन हेल्थ।
लंबे समय तक अच्छी सेहत बरकरार रखने के लिए आप कुछ करेंगे।
हो सकता है आप योग या फिर ध्यान को रूटीन में लगाएं। इससे आपकी ऊर्जा और सोचने की शक्ति बढ़ेगी। अगर आप सही और धीमा रास्ता चुनें तो जल्दी ही आप अच्छा स्वास्थ्य पा सकेंगे।